अल्जेब्रा का लूसेंड का यह बहुत ही इंपॉर्डन कोश्चन है जो की सीजियल मेंस का कोश्चन है फ्रेंड्स इसको ध्यान से समझेगा ऐसे कोश्चन एक्जाम से में आते हैं तो हमारे लिए कॉफी कॉम्प्लिकेशन होता है इसका सलूशन करने में क्या दिया है कहरा if x cube plus 3x upon 3x square plus 1 is equal to something मतलब 189 upon 61 find the value of x हमने 4 option यहां दे रखा है इन 4 option में से 1 option सही है चलिए let's start इसकी सिरुवात करते हैं कैसे इसका solution होगा तो friends आप समझेगा बहुत ही अच्छा question है x cube plus 3x upon 3x square plus 1 is equal to 189 upon 61 मैं यहां क्या करने जा रहा हूँ using c and d component and dividend लगाने जा रहा हूँ c and d जो की most important topic है देखे क्या होता c and d में अभी मैं बात में आपको side में बता दूँगा पहले आप calculation या पहले आप समझ लिजिए जैसे a upon b equals to c upon d हो तो हम क्या करते हैं उपर add करके नीचे subtract और इधर add करके यहां पर subtract कर देते हैं इसको बोलते हैं c and d component and dividend तो आए friends उसी का application करते हैं और इसका solution करते हैं बहुत सारे questions हैसे होते हैं जो c and d से बड़ी easily साल हो जाते हैं तो यहां पर अगर आप use करते हैं तो x cube plus 3x and plus 3x square and plus 1 देखिए आप हमने क्या क्या पूरे को a suppose किया तो पूरा a plus b कर दिया अपान लगा देते हैं नीचे a minus b x cube plus 3x minus 3x square and minus 1 friends आप समझ सकते हैं यहां पे 189 अब plus 61 यहां पे 189 minus 61 कर देते हैं friends आपको पता है उपर वाला क्या farm हो गया x plus 1 आप whole cube और नीचे क्या हो गया x minus 1 आप whole cube देखें यह cube का formula है और details देखना चाहते हैं तो हमारा वीडियो जा करके playlist में देखें मैंने सारे formula के बारे में discussion किया है वहां से आपको समझ में आगे क्योंकि इसमें मैंने formula का application किया है अब आपको पता अगर इन दोनों को add करते हैं तो यह 0 हो जाएगा यह 5 आजाएगा 250 आजाएगा और नीचे subtract करते हैं तो आपको पता यहां पे 8 मिल जाएगा और यहां पे क्या मिल जाएगा आपको आपका 18 18 में से 6 माइनस करते हैं तो 2 आएगा 1 आजाएगा यह आप देख रहे हैं 2 से cancel हो जाएगा 2 1 जा, 2 2 जा, 2 5 जा और यह देख रहे हैं 2 6 जा, 2 4 जा, मतलब क्या मिला आपको यह x plus 1 आप whole cube upon x minus 1 आप whole cube equals to 1 to 5 upon क्या मिला 64 4, now x plus 1 upon x minus 1 is equal to cube root आप निकालेंगे तो 5 upon क्या जाएगा 4 आजाएगा, friends आए क्रास मल्टिप्लाई करते हैं 4 का इस में 5 का इस में तो यहां हो जाएगा 4 x and plus 4 यहां जाएगा 5 x and minus 5 इधर लाएंगे ट्रांसपोस करेंगे तो minus x हो जाएगा, उदर जाके minus 9 हो जाएगा, minus minus cancel हो गया, x equals to क्या मिल गया, 9, this is the answer, तो I hope option A इसका क्या है, right answer है, तो यह cnd based question था, जिसको मैंने पूरा details बताया, friends, और यह cgl mains का question है, और lucent का question है, तो please friends, अगर हमारे video पसंद आता है, आपको समझ में आता है, तो please इसको like, subscribe, share करना बेलकुल न भूले, next video में फिर सब तक के लिए, thank you so much